दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PK EDUCATOR में। दोस्तों आप स्टूडेंट्स के लगातार हम तक कमेंट्स आ रहे हैं कि सर आधार प्रमाणीकरण करने में दिक्कत हो रही है या फिर आधार प्रमाणीकरण नहीं हो रहा है, या फिर आपका सवाल है कि सर आधार प्रमाणीकरण कैसे करें। तो आज उसी का सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। मैं लाइव इस वीडियो में आपको आधार प्रमाणीकरण करके दिखाऊंगा, आधार प्रमाणीकरण कैसे करना है, बिल्कुल लाइव आप इस वीडियो में देखना, देखने वाले हैं। और साथ ही आप इस वीडियो के अंत तक यानी वीडियो ख़त्म होते होते आधार प्रमाणीकरण कैसे करें ये सीख जाएंगे, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ, कोई और वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके लिए आपको वीडियो के अंत तक बने रहना है, वीडियो को ज़रा भी स्किप नहीं करना है। और उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है PK EDUCATOR चैनल को, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए हमारी यूपी स्कॉलरशिप से जुड़ी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और इसके सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है सरकारी जॉब डॉट सी ओ, ठीक है, ये जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा। और ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से भी इस वेबसाइट में विजिट कर पाएंगे। तो कुछ इस तरह की वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आप यूपी स्कॉलरशिप ऑनलाइन फॉर्म 2020-21 पर क्लिक करेंगे, ऐड आएगा, इसको कट कर दीजिए। स्क्रॉल डाउन करते हुए आप नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पर आप अपनी क्लास के हिसाब से, अगर आप, अ, प्री मैट्रिक हैं तो यहाँ से लॉगिन करेंगे, पोस्ट मैट्रिक हैं तो यहाँ से लॉगिन करेंगे, post matric other than inter, यहाँ से आप लिंक से अपने आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए हम पोस्ट मैट्रिक के लिए लॉगिन कर रहे हैं और आपको इंटरमीडिएट स्टूडेंट लॉगिन करके आपको आधार प्रमाणीकरण दिखा रहे हैं। तो लॉगिन पेज आपके सामने ओपन हो गया है। यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन संख्या, जन्मतिथि और पासवर्ड फिल करके लॉगिन हो जाना है और कैप्चा कोड डालकर यहाँ पर, तो मैं लॉगिन करना नहीं दिखाऊंगा, मैं चलिए सीधा लॉगिन करके आपको उसी पेज पर ले चलता हूं जहां से आपको फॉर्म फिल करते हैं। आपके फॉर्म फिल करने के चरण होते हैं, रजिस्ट्रेशन करें, आवेदन पत्र भरें, आधार प्रमाणीकरण करें। तो वहीं से मैं सीधा आपको लाइव आवेदन पत्र, ओ, सॉरी, अ, आधार प्रमाणीकरण करके दिखाने वाला हूं। आपको वीडियो पर बस बने रहना है और यकीन मानिए गारंटी के साथ आप आधार प्रमाणीकरण करना सीख जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो चलिए चलते हैं लॉगिन पेज पर। अब प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डालें, ये नया पॉइंट इस वर्ष जुड़ा है, तो आधार प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डालें। तो इसके लिए यहाँ पर करना क्या है आपको, तीसरा यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है चौवन तिरानवे, ये हो गया। इसके बाद फिर से यहाँ पर आपको आधार नंबर दो बार डालना है।
बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि सर आधार प्रमाणीकरण कैसे करें, नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर आपको दोबारा अपना आधार नंबर डाल देना है। इसके बाद इस चेक बॉक्स पे टिक करना है और फिर ये जो कैप्चा कोड दिया गया है ये आपको यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक। इसके बाद वेरीफाई आधार पर आप क्लिक करेंगे। जैसे वेरीफाई आधार पर क्लिक करेंगे तो ये देख लीजिए यहाँ पर प्रमाणीकरण सफल लिख कर आ गया है, आधार डेमोग्राफिक अथेंशन, ठीक। इसके बाद अब यहाँ पर दूसरे नंबर पर click here for Aadhaar OTP authentication, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो अब आपके पास ओटीपी आएगी, वो ओटीपी यहाँ पर फिल कर देंगे और verify Aadhaar by mobile OTP पर क्लिक कर देंगे। तो आपका जो है ये आधार प्रमाणीकरण की जो समस्या है, स्टूडेंट्स लगातार कमेंट्स कर रहे हैं कि सर आधार प्रमाणीकरण कैसे करें, तो वो भी इस वीडियो में हमने क्लियर कर दी है, ठीक है। तो ओटीपी आने में टाइम लग रहा है तो वेट कर लीजिएगा, या फिर आप फिर से रिसेंड ओटीपी का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है उस पर क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। तो हम थोड़ी देर वेट कर लेते हैं, वीडियो को पुश कर लेते हैं ओटीपी के आने का। तो दोस्तों अभी तक ओटीपी नहीं आई है, हम रिसेंड ओटीपी पर फिर से क्लिक करने वाले हैं, लेकिन उसके ऊपर यह उससे के पहले यहाँ पर आप देखिए ऊपर दिया गया है महत्वपूर्ण आधार डेमोग्राफिक अथेंशन और आधार ओटीपी अथेंशन के बिना छात्र छात्रा का फॉर्म पूर्ण नहीं माना जाएगा। आपके द्वारा आधार डेमोग्राफिक अथेंशन के लिए एक बटे तीन तथा आधार ओटीपी अथेंशन के लिए जीरो बटे तीन प्रयास किया जा चुका है। तो एक प्रयास में हमारा जो आधार डेमोग्राफिक अथेंशन था वो तो पूरा हो गया, प्रमाणीकरण सफल, और जो आधार ओटीपी अथेंशन है उसके लिए हमने देखिए प्रयास अभी तक एक बार किया है तो वहाँ पर जीरो बाई थ्री दिख रहा है क्योंकि ओटीपी अभी तक आई नहीं है। तो चलिए हम रिसेंट ओटीपी पर फिर से क्लिक कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऊपर ग्रीन कलर पर लिख कर आ गया कि OTP has been sent to mobile number, और ये देखिए ओटीपी यहाँ पर आ गई है। अब इसको करते हैं फिल, तो seven seven nine seven three zero ये हमारी ओटीपी थी और मोबाइल नंबर हमारा लिंक था आधार से, इसलिए यहाँ पर ओटीपी आई है। तो अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो हमारे चैनल पर वीडियो पड़ी है कि आपको कैसे लिंक करना है मोबाइल नंबर आधार से, उसको देख लीजिएगा और ज़रूर आप मोबाइल नंबर अपना आधार से लिंक कर लीजिए, बिना उसके आप लोग फॉर्म फिल नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर verify Aadhaar by mobile OTP पर क्लिक कर देंगे, ओटीपी डालकर। तो यहाँ पर देखिए प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डालें, ये बिल्कुल टिक हो चुका है ग्रीन कलर में, यानी कि हमारा आधार प्रमाणीकरण सफल हो चुका है।